आप देख रहे हैं लाइवाज्र हर खबर आप तक पुलिस कोथवाली परिसर में महिला रिपोर्टर केंग्ल की स्थापना की गई लखनों में लोगी आदित्यनाथ जी के उध्गरखाटन के बाद एक बचकर तीस मुट पर किया बिजनों एसपी सिटी डॉक्टर प्रवीन रंजन ने केंग्लों के फीते की गांट खोल कर चौकी का शिभारंप किया लिपोर्टर केंग्लों के उध्गरखाटन से पूर्फ पुलिस महिला दिवस के इपलक्ष में लख्वनम्नी चल रहे कार्यक्रम में मुख्यमंत्री लोगी आदित्यनात के संबोधन को पुलिस कोत्वाली में लैप टांग पर बिजनों एसपी सिटी डॉक्टर प्रवीन रंजन सिंग सियर शुब सुचित कोत्वाली प्रभाली पंकच तोमर्वा पुलिस कर्मियों ने देखा अपने संबोधन में लोगी आदित्यनात जी ने कहा कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए प्रदेश सरकार वचिन बधर है पीडुक महिलाओं को त्वरित इंसाफ मिले इसको लेकर उत्तर प्रदेश के सभी थानों पर में महिला रिपोर्टल चौकी केंग्रे की स्थापना की गई है इस अफसर पर पुलिस अधीक्षक बुजनौर डॉक्टर धन्वीर सिन्मी शिभारं भूल महिला रिपोर्टल चौकी का कार्यभार महिला दरोगा वंदना रस्तोगी को सौंपा इसके अलावा महिला रिपोर्टल चौकी में मुख्या आरक्षी हेड कांस्टेबल सुरेश चंत्यागी एड कांस्टेबल महिपाल सिंध, महिला कांस्टेबल मंपा, अनीता, कांस्टेबल या सचिन पवार, अमित कुमार आधी एक बलोगा सहित साथ लोगों को महिला कांस्टेबल चौकी पर नियुक्त किया गया इस मौके पर थाना प्रांगर में समस्त पुलिस स्टाफ सहित मगर से आई गर्मानी महिलाएं उपस्थेत हुई आज नीज चैनल में जंपग बिजनौर के चांदपुर से रिपोर्ट सली महिमत की खास रिपोर्ट उसका सीधा प्रसारण हम सब में बैठ की लेगा उसी मिसन सक्ती के अंतरगत महिला स्वाम लंबन नारी सुरच्चा नारी सम्मान के दाथ यहां पर नारी सुरच्चा समित के अगठन किया गया है इसके साथ ही साथ चांदपुर का असवभा किया है कि यहां ठाने पर मुख्याले से सुरूर यहां पर महिला रिपोर्टिंग पुलिस चोपी परामर्स केंदर खुला गया है अब महिलाओं को अपने समस्याओं के लिए जिले मुख्याले पर नहीं जाना पड़ेगा बल्कि नी चांदपुर ठाने केंदर केंपस में ही इनको अपना परामर्स केंदर खुला है जो हुआ है वहां से सम्मध समधाना गया